monsoon के सीज़न में जनरली आपको काफ़ी सारे इन्फेक्शंस और बैक्टीरिया, जर्म्स, ये सब चीज़ें आपको बहुत ज़्यादा सुनने को मिलती है और इस टाइम पे बच्चों के स्टमक अपसेट होना या फिर उनको फीवर होना ये बहुत ही ज़्यादा कॉमन है। तो आपको कुछ चीज़ों का आपको ध्यान रखना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। Hi everyone, welcome back to the channel the Mommycious. आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ फाइव ऐसे फूड्स शेयर करने वाली हूँ जो जनरली आपको monsoon के सीज़न में अवॉइड करने चाहिए। तो आइए वीडियो स्टार्ट करते हैं। I hope आपको ये वीडियो यूजफुल लगेगी। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और नीचे दिए गए रेड बेल आइकन को हिट करिए जिससे कि आपको हमारी सारी वीडियोस के नोटिफिकेशन टाइम से मिल सके। First is green leafy vegetables. अब monsoon के सीज़न में आपको ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स अवॉइड करनी चाहिए क्योंकि इस मौसम में जो ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स है उसमें बैक्टीरिया बहुत ज़्यादा होते हैं, जर्म्स बहुत ज़्यादा होते हैं और क्योंकि इस मौसम में धूप भी बहुत कम रहती है जिसकी वजह से ये जो बैक्टीरिया होते हैं ये लीव्स में ही रह जाते हैं और इनके जो ख़त्म होने के चांस जो चांसेस होते हैं वो बहुत ही कम रहते हैं। इनफैक्ट monsoon का सीज़न ब्रीडिंग का सबसे अच्छा टाइम होता है जिसकी वजह से बैक्टीरियल और फंगल इन्फेक्शन के चांसेस भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो कोशिश करिए कि इन वेजिटेबल्स को अवॉइड करें, जैसे कि मेथी हो गया, पालक है, मूली के पत्ते हैं, ये सब अवॉइड करना चाहिए आपको। इनके अलावा जो वेजिटेबल्स हैं जैसे कि कैबेज, कॉलीफ्लावर, बेल पेपर और मशरूम, ये सब चीज़ें आपको अवॉइड करनी चाहिए। इन शॉर्ट जो भी वेजिटेबल्स या फिर जो भी ग्रीन लीफी वेजिटेबल्स आपकी जिसमें मॉइस्चर बहुत ज़्यादा होता है वो वेजिटेबल्स आपको इस टाइम पर टोटली अवॉइड करनी चाहिए क्योंकि जितना ज़्यादा मॉइस्चर होगा उतना ही ज़्यादा बैक्टीरिया होंगे और जितने ज़्यादा बैक्टीरिया होंगे उसमें ब्रीडिंग होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा होते हैं। So it's better to avoid it. इस मौसम में आप लौकी, करेला, बीटरूट, कुकुम्बर और टिंडा आता है इस टाइम पे, तोरी आती है, तो ये सब सब्जियां आप ले सकते हैं। ये बहुत ही अच्छी रहती है हेल्थ के लिए और स्पेशली monsoon के सीज़न में ही ये वाली वेजिटेबल्स आती हैं जो आ, जो आपको ज़रूर लेनी चाहिए। Second is sea food. अब monsoon के सीज़न में सी फूड जैसे कि फ़िश और प्रॉन्स भी आपको अवॉइड करने चाहिए because of the same reason, क्योंकि इस टाइम पे वाटर जो है उसमें बहुत ज़्यादा बैक्टीरिया होते हैं, जर्म्स रहते हैं एंड अल्टीमेटली uh, अगर फ़िश इन्फेक्ट होगी अगर उससे तो आपका ही जो स्टमक है वो अपसेट होगा। आप कितना भी क्लीन करें फ़िश को, पर इतना ज़्यादा मॉइस्चर रहता है कि आप उसको पूरी तरीके से क्लीन नहीं कर पाते और कहीं ना कहीं जो फ़िश है वो इन्फेक्ट हो जाती है। सेकेंड रीज़न is that क्योंकि ये ब्रीडिंग का टाइम होता है तो जो फ़िश भी होती है ना उसमें भी थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकते हैं। मतलब कि जो वाटर में अगर चेंजेस होंगे तो फ़िश में भी थोड़ा बहुत चेंजेस हो सकते हैं, तो इस बात का भी आप ध्यान रखें और क्योंकि अल्टीमेटली ये आपकी ही बॉडी को इफेक्ट करे। Third thing is curd. अब कर्ड भी आपको monsoon के सीज़न में जनरली अवॉइड करनी चाहिए क्योंकि कर्ड की जो नेचुरल टेंडेंसी होती है वो आपकी बॉडी को कूलिंग इफेक्ट देती है और ये रिकमेंड करा जाता है कि monsoon के सीज़न में स्पेशली आपको हॉट और फ्रेश फूड खाना चाहिए, ना कि आपको कोल्ड फूड खाना चाहिए। तो जितना हो सके आप अवॉइड करें, क्योंकि जितना ज़्यादा आप ठंडा फूड खाते हैं ना, ये आपकी बॉडी का जो डाइजेशन जो एक प्रोसेस होता है ना उस पर काफ़ी ज़्यादा इफेक्ट करता है। तो इस बात का भी आप ध्यान रखें। Fourth thing is spicy and fried food. अब monsoon का सीज़न हो और आप चाय पकौड़ा और समोसा ये सब चीज़ें ना खाएं तो ऐसा तो पॉसिबल बिल्कुल भी नहीं है, किसी के लिए भी नहीं है। बट आपको इन सब चीज़ों पर थोड़ा सा लिमिट करना चाहिए, थोड़ा सा कंट्रोल आपको करना चाहिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप फ्राइड फूड और स्पाइसेस खाएंगे ना, आपका स्टमक उतना ही ज़्यादा अपसेट होगा और monsoon के सीज़न में बहुत ही ज़्यादा होता है। तो इसको आप वीकली या फिर मंथली आप खाएं और कोशिश पूरा करें कि घर पे ही बना के खाएं। आप बाहर का खाना इस टाइम पे बिल्कुल भी नहीं खाएं, क्योंकि monsoon के सीज़न में बहुत ज़्यादा इन्फेक्शन होता है खाने से। बाहर से क्या वेजिटेबल्स वो यूज़ कर रहे हैं, कैसे कर रहे हैं, उनको क्लीन कर रहे हैं या नहीं कर रहे हैं, आपको नहीं पता। अगर आप घर पे बनाएं तो एटलीस्ट आप हर चीज़ को प्रॉपर तरीके से क्लीन कर सकते हैं। तो इस बात का भी आप ध्यान रखें और जितना हो सके फ्राइड फूड और स्पाइसेस आप इस टाइम पे अवॉइड करें। Fifth thing is raw food और सेमी कुक्ड फूड। monsoon के सीज़न में स्पेशली आपको रॉ फूड और सेमी कुक्ड फूड नहीं खाना चाहिए, क्योंकि हीट में भी जनरली जो जर्म्स होते हैं ना वो किल हो जाते हैं, और अगर आप फूड को अपने सेमी कुक्ड रखेंगे या फिर रॉ रखेंगे तो जो भी बैक्टीरिया होंगे उसको भी आप इंटेक कर लेंगे। सो it's better कि आप जो भी वेजिटेबल्स भी अगर आप ले रहे हैं तो उसको भी आप स्टीम करें या प्रॉपर तरीके से बॉयल करें, उसके बाद ही आप उनको खाएं, क्योंकि इससे बहुत ही कम चांसेस होते हैं कि आप बैक्टीरिया को आप इंटेक करेंगे। या so friends, these are the five foods which you have to avoid in monsoon season, क्योंकि monsoon के सीज़न जब भी भी आता है ना, बहुत सारे बीमारियाँ अपने साथ लेके आता है, बहुत सारे इन्फेक्शन आपके साथ घर पे लेके आता है। ना केवल बच्चों को, हम बड़ों को भी, मतलब जो होता है ना, हर किसी चीज़ से इन्फेक्शन हो सकता है। So friends, this is all in this video and thank you so much for watching this video. I hope आपको ये वीडियो यूजफुल लगी होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो लाइक कर दीजिएगा and do share with your friends. Bye bye and take care.